योग गुरू बाबारामदेव ने जो कोरोना की दवा बनाने का दवा किया है उसको लेकर एक बार फिर विवाद हो गया है तो इस बार वो जो सवाल उठे थे उनके जवाबों के साथ बाबराम देव सामने आये और अपनी उसी दवा को कोरोनिल नाम की दवा है जो कह रहे हैं कि ये कोरोना का इलाज करने के लिए दुनिया की पहली दवा है और एविडेंस बेस इसको उन्होंने बताया है तो अब की बार विवाद ये हुआ है बाबराम देव की इस कोरोना उपचार की दवा में कि पतांजली के एक टॉप एक्जेक्यूटिव हैं वरिष्ट अदिकारी हैं उन्होंने ये दावा कर दिया कि ये जो दवा है ये विश्व स्वास्ते संगठन से मानता प्राप्त है औ इसको खारीज कर दिया है और ये कहा है कि WHO has not reviewed or certified the effectiveness of any traditional medicine for the treatment यानि कि वो ये कह रहे हैं कि हमने ना तो किसी दवा को traditional दवा को ना तो हमने review किया है और ना ही हमने certificate दिया है इस तरह का तो इसके बाद में अब पातांजली के जो आचारे बालकृष्ण है उन्होंने भी ये clear क है कि WHO से certificate की बात नहीं कही गई है हम के वल ये कह रहे है कि हमें वो certificate मिला जो DCGI अप्रूव करता है quality control के लिए तो अब ये बहुत सारी चीजे है technical चीजे है मैं आपको समझा दूँ के असल में पातांजली ने जो दवा लाउंच करी है जो रिलाउंच ही समझ लिए उसको को क्रोनिल नाम की जो दवा है उसका मतलब क्या है क्या वो कहना क्या चा रहे हैं और असल में भी जो है इस्तिति क्या है लब बोलु आप क्या है वो आप समझ लिए मामला ये है कि पतंजली को को रूनिल नाम की जो दवा है उनकी उसके लिए पहली बार तो आयूश मंत्राले लेकिन अब जो है आयुश मंत्राले ने जो लाइसेंस और अप्रूबल दिया है उसमें इसको सहायक उपाय माना गया है इस दवा को कोरुनिल को यानि कि जो और बहुत सारे उपचार चलते हैं बहुत लंबा चोड़ा उसका कोरुना के अंदर अभी क्योंकि पूरा इलाज न आलती रहती हैं तो अलग-लग जो उपचार हैं उनमें से जो है इसको भी एक सहायक उपाय के तोर पर अप्रूबल मिली है और जिसको लेकर विवाद है कि डेवलेचों ने अप्रूब कर दिया वो क्या है दरसल क्या है कि जब भारस से कोई दवा एक्सपोर्ट होगी या कि इस इसी देश से दूसरी अब देशमें ऐसी कोई दवा तो उसको कुछ क्वाल्टी कंट्रोल कुछ स्टेंडेशक करने होते हैं क्याकि वो दूसरी देश में जा रही है तो वो इस2 नियम जो है डbles ने बनाए थे और उसी का पालन करते हुए जो भारत का DCGI है Drugs Controller Journal of India उसने जो है पातांजली की कोरोने नाम की जो दवा है उसको certificate issue किया है certificate of pharmaceutical product यानि की इस certificate को दिखा कर पातांजली अपनी इस दवा को export कर सकता है तो WHO ने मानिता दी दी है ये बिलकुल अलग चीज है और WHO द्वारा जो कुछ तैमानक है या जो उनकी guidelines है उनको follow करते हुए अगर कुछ भारती जो drug regulator है DCGI उसने approval दी है ये बिलकुल ही अलग चीज है तो समझ जाना चाहिए कि एक तो COVID-19 के उपचार के लिए साहयक उपाए कोरोनेल को आयूश मंत्रा लेने माना है और एक्सपोर्ट करने के लिए जो quality control standards होते है उसका certificate कोरोनेल को मिला है लेकिन जैसे कि मैंने पहले भी report किया है और मैं फिर बता रहा हूँ कि अभी तक जो बाबा रामदेव की ये जो कोरोनेल दवा है कोरोना की दवा है इसका जो trial है वो केवल जो बिना लक्षन के मरीज थे या जो हलके लक्षन के मरीज थे उनके ओपर किया गया था जो trial हुआ और उसमें 100 लोगों उन्हें participate किया था जून का महीना था वो और ये कहना है पातंजली रिसर्स इंस्टिटूट का कि 50 लोग जो थे सौ में से 50 लोगों को प्लैसिब हो दिया गया यानि कि उनको लगा कि उनको दवाई दी गई है और वो दी नहीं जाती ट्राइल ऐसे ही होता है रांदेव की जो पातंजली रिसर्स इंस्टिटूट है उसका कहना है कि जो सीवियर या गंभीर विमारी वाले मरीज हैं कोविड-19 वाले उन पर अभी ट्राइल चल रहा है तो हमें यह नहीं माल लेना चाहिए कि यह जो दवा है यह कि आपने खाया आपको मालो कोरोना हो लेकिन अगर हो गया तो आपने दवाई खाई और आपका सब कुछ ठीक हो जागा ऐसा नहीं है यह बहुत सारे जो उपचार बताए जाते हैं डॉक्टर की तरफ से उन में से एक उपचार जो है हो सकता है बहुत सारे डॉक्टर जो है कोई काढ़ा पीने को भी कह रहा है को कोई गिलोए कोई गुडूची पीपली अरवधिक दवाओं को जो है मैंटा तो मिली है केंदर सरकार की तरफ से तो बहुत सारे ट्रीटमेंट बताए गए है उन में से एक यह भी है कि एक सहायक उपाए यह जो दवाई है करुनिल यह है तो मैं उमीद करता हूं कि अब जो कोंट्रोवर्सी हुई थी वो आपके समझ में आ गई होगी और आपके यह भी समझ में आ गया होगा कि बाबा रामदेव की कोरुनिल को जो अपूरूवल मिली है या मन्जूरी मिली है वो किस तरह की है और क्या है